Kashmir को लेकर Pakistan की मंशा तो जग जाहिर है। Pakistan साम दाम और दंड भेद की नीति से धरती की जन्नत को हासिल कर लेना चाहता है, लेकिन घाटी को पाने की हसरत में भारत को आंख दिखाने वाले Pakistan के सुर अब बदलने लगे हैं। Kashmir को लेकर Pakistan के सेना प्रमुख कमर जावेद बाजवा ने एक बड़ा बयान दिया है, जिसे सुनकर सभी हैरान हैं।
पाकिस्तानी सेना के प्रमुख जनरल कमर जावेद बाजवा ने Kashmir मुद्दे का समाधान राजनीतिक और कूटनीतिक स्तर पर करने की वकालत की है। बाजवा ने रक्षा दिवस पर आयोजित वार्षिक कार्यक्रम के दौरान कहा कि किसी भी देश की तरक्की के लिए शांति जरूरी है। उन्होंने कहा कि भारत के लिए भी यही बेहतर होगा कि वो Pakistan की निंदा करने और कश्मीरियों पर सेना थोपने के बजाय शांतिपूर्ण तरीके से इस मुद्दे का समाधान ढूंढे। बाजवा ने भारत का नाम लिए बगैर कहा कि हम हमसे ताकतवर पड़ोसी देश को जवाब देना चाहते हैं। Pakistan दक्षिण एशिया में परमाणु हथियार लेकर नहीं आया और हमारे परमाणु हथियारों से किसी को कोई खतरा नहीं है। आपको बता दें कि इससे पहले भारत ने भी संयुक्त राष्ट्र में Kashmir मसले पर भारत को दो टूक जवाब देते हुए कहा था कि जम्मू Kashmir उसका अभिन्न हिस्सा है और हमेशा रहेगा। भारतीय राजनयिक श्रीनिवास प्रसाद ने कहा कि इस्लामाबाद भारत के स्वर्ग पर नजरें गड़ाना बंद करे। इसके साथ ही श्रीनिवास प्रसाद ने आतंकवाद को लेकर भी Pakistan की कड़ी निंदा की। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद ने आतंकवाद का इस्तेमाल सरकारी नीति के तौर पर किया है, जिसकी भारत कड़ी आलोचना करता है। DB Live की रिपोर्ट।